hello friend, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business ideas. तो Ainkho Mandi से Part 2 का वीडियो कवर कर रहे हैं और आज के वीडियो में ओनली फॉर किसान भाई की गाय का डिटेल दिया जाएगा, या तो जो गाय बिक गई है उसका डिटेल किसान भाई की ही गाय की होगी और जो सेल के लिए बची हुई गाय है आज की मंडी में उसका भी डिटेल देंगे, वो भी किसान भाई की ही गाय का होगा। बहुत सारे लोगों का कहना है कि किसान भाई की गाय का भी डिटेल दिया करें, कुछ देसी गाय का भी डिटेल दिया करें। तो इस मंडी में देसी गाय थोड़ा कम देखने को मिलती है, क्रॉस ब्रीड ज़्यादा इस मंडी में उपलब्ध होती है गाय। तो क्रॉस ब्रीड यानी साहिवाल क्रॉस की गाय पे फोकस रहेगा। तो वीडियो में अंत तक बने रहें। कुछ भैंस बिकी है उसका भी डिटेल आप लोगों को वीडियो के अंत में दिया जाएगा। तो चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ में बेल आइकन की घंटी को दबाकर ऑल पे ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले इस गाय का डिटेल देना चाहेंगे जो एक किसान भाई की गाय थी ये और आज की मंडी में सेल हो गई है। क्या प्राइस में बिकी है वो डिटेल देना चाहेंगे। यहाँ पर धार वगैरह देखने के लिए बच्चे को लगाया है और गाय पहना चुकी है। धार देखने के लिए यहाँ पर जिन्होंने ख़रीदा है वो बैठ चुके हैं थनों के पास। और दांत में ये गाय मिली हुई है, ये क्लियर करना चाहेंगे। मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे दोनों टाइम का 10 लीटर बताया जा रहा है। देख सकते हैं धार काफ़ी बढ़िया है और ये पिछला जो छेमी है उससे भी चेक किया जा रहा है। और ये गाय आज की मंडी में सत्ताईस हज़ार रुपया में बिक चुकी है, 27,000 में। तो काफ़ी बढ़िया प्राइस में ये गाय ख़रीदा गया है। बच्चा भी फीमेल है इसके नीचे, तो 10 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी सत्ताईस हज़ार रुपये में आज की मंडी में ये गाय सेल हुई है। फीमेल बच्चा के साथ में है ये गाय। तो इस गाय का आप डिटेल देना चाहेंगे जो कि ये गाय सेल के लिए उपलब्ध है और लगातार इसके पीछे कस्टमर लग रहे हैं। ये गाय अभी बिकी नहीं है, देखते हैं अगर अंत में बिक जाए तो वीडियो बिका हुआ भी कवर कर लेंगे, लेकिन अभी तक सेल नहीं हुई है। दांत में मिली हुई गाय है ये। और मिल्किंग कैपेसिटी की बात करें तो 18 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे बताया जा रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी गाय है। और साहिवाल क्रॉस ब्रीड की ये गाय देख पा रहे हैं आप, देख सकते हैं हाइट लेंथ काफ़ी बढ़िया। तो H F Sahiwal cross breed की गाय आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे, तो बहुत अच्छी गाय और मिल्किंग कैपेसिटी भी 18 लीटर बताया जा रहा है। प्राइस की अगर बात की जाए तो काफ़ी रीजनेबल प्राइस में ये गाय आज की मंडी में सेल के लिए उपलब्ध हो रही है, 45,000 में ओनली। और इसमें भी कुछ ना कुछ कम कर दिया जाएगा, फिक्स नहीं है। और यहाँ पर बच्चा जो कि बाछा बच्चा देख पा रहे हैं ब्लैक कलर का। और एक बार इस एंगल से गाय को देख लें, गाय का लेंथ काफ़ी बढ़िया है। तो 18 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी 45,000 प्राइस रखा गया है। मेल बच्चा के साथ में ये गाय है। तो चलिए इस गाय का डिटेल देना चाहेंगे जो कि ये भी एक किसान भाई की ही गाय है और आज की मंडी में सेल होने के लिए उपलब्ध है। तो क्या इसका डिमांड किया जा रहा है वो आपको डिटेल देना चाहेंगे।
दांत में मिली हुई गाय है ये और इसके नीचे मिल्किंग कैपेसिटी 12 लीटर बताया जा रहा है। काफ़ी बढ़िया ऑर्डर की गाय है, देख सकते हैं बिल्कुल कसा हुआ और लेवटी का गैप भी काफ़ी बढ़िया है। जो चारों छेमी का गैप है वो भी ठीक ठाक है। फ्रंट साइड से भी देख सकते हैं। और ये फेस पंच, दांत में मिली हुई गाय है और मिल्किंग कैपेसिटी 12 लीटर। और डिमांड की अगर बात की जाए तो 43,000 इसका प्राइस रखा गया है, तैंतालीस हज़ार रुपया। बच्चा इसके नीचे भी मेल है, बाछा बच्चे के साथ में ये गाय है। तो आगे चलिए एक और यहाँ पर गाय देखने को मिली जो कि ये भी गाय काफ़ी अच्छी है और क्रॉस ब्रीड की गाय, जैसा कि साहिवाल क्रॉस देख पा रहे हैं ये, तो इसका भी डिटेल देना चाहेंगे। ये भी एक किसान भाई की गाय है और क्या है इसका पूरा डिटेल वो आपको देंगे। वीडियो में अंत तक बने रहें, वीडियो पूरा देखें ताकि पूरी जानकारी समझ में आ सके। तो ये गाय दांत में मिल चुकी है और मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे 14 लीटर दोनों समय का बताया जा रहा है इनके ऑनर द्वारा। और दो दिन पहले का बच्चा है जो कि देख सकते हैं, इसने जो बच्चा दिया था तो अभी तक इसके पैरों में खून वगैरह लगा हुआ है जो कि देखने को मिल रहा है। अडर की बनावट देख सकते हैं, साफ सफाई भी अभी नहीं हुआ है क्योंकि ताज़ा बियाई हुई गाय है। और इस गाय का पैंतालीस हज़ार रुपये डिमांड रखा गया है। बच्चा मेल है, चौदह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी के साथ में। तो चलिए एक और गाय जो कि यहाँ पर साहिवाल देखने को मिली। कोशिश मेरा यही है कि इस वीडियो में देसी गाय पे फोकस किया जाए, जैसा कि साहिवाल हो, हालांकि प्योर तो नहीं है, कुछ क्रॉस ब्रीड की गाय है, लेकिन देसी से हमारी क्रॉस ही है। जैसा साहिवाल ब्रीड की आगे दो गाय मैंने दिखाया और ये तीसरी गाय जो कि साहिवाल से क्रॉस है और दांत में ये गाय भी मिल चुकी है। मिल्किंग कैपेसिटी की बात की जाए तो इनके ऑनर द्वारा 11 लीटर दोनों समय का मिल्किंग बताया जा रहा है। और छेमी जो देख पा रहे हैं लेवटी भैंसों के तरह इसका है, काफ़ी मोटा और बढ़िया थन भी बनाई है। तो 11 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी के साथ में ये गाय आप देख पा रहे हैं। और डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का 40,000 प्राइस रखा गया है, चालीस हज़ार रुपया। बच्चा इसके नीचे फीमेल है जो कि देख पा रहे हैं आप सामने गिर का बच्चा है। तो चलिए आगे कुछ और किसान भाई की गाय का डिटेल देता चलूँ आपको। और इस वीडियो में जो भी गाय का डिटेल मैं दे रहा हूँ सभी गाय किसान भाई की है और काफ़ी हद तक प्राइस भी रिजनेबल लग रहा है। हालांकि थोड़ा सा मिल्किंग वगैरह किसी किसी गाय में कम देखने को मिल रहा है। तो ये गाय जैसा कि दांत में मिली हुई है और इसके नीचे 9 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताया गया है। अडर की बनावट देख सकते हैं। और इस गाय का प्राइस तैंतीस हज़ार रुपये रखा गया है, थर्टी थ्री थाउजेंड, जो कि फिक्स नहीं है, इसमें भी कुछ कम ज़्यादा कर दिया जाएगा। बच्चा इसके नीचे मेल है, बाछा बच्चा जो कि देख पा रहे हैं यहाँ पे। तो ये 9 लीटर दोनों टाइम का मिल्क तो नहीं करेगी, मेरे हिसाब से दोनों टाइम में साढ़े सात लीटर के आसपास, सात लीटर के आसपास दूध कर सकती है। तो आप लोग भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ये गाय मेरे हिसाब से आपको सत्ताईस छब्बीस हज़ार तक मिल जाएगी। तो चलिए एक गाय और यहाँ पर किसान भाई की है और क्या है इसका डिटेल वो देना चाहेंगे।
जो कि थोड़ा सा आपको दुबली पतली देखने में लग रही होगी और ताज़ा ब्याई हुई गाय है। तो पूरी डिटेल देंगे क्या इसका प्राइस रखा गया है। देख सकते हैं इस एंगल से गाय को घुमाने के लिए कहा गया है। तो दांत में मिली हुई गाय आप देख पा रहे हैं और मिल्किंग कैपेसिटी वगैरह की भी बात करेंगे। बच्चा देख सकते हैं, बिल्कुल छोटा बच्चा, दो दिन का मात्र बच्चा है और ताज़ा ब्याई भी है। अभी इसका फेनुसी है और ये दांत में मिली हुई गाय। और मिल्किंग कैपेसिटी की बात की जाए तो 10 लीटर अभी इसके नीचे मिल्क तैयार है और इनका कहना है कि साढ़े बारह तेरह लीटर तक ये मिल्क करेगी। 10 से 12 दिन के बाद इसका जो मिल्क उतरेगा साढ़े बारह लीटर के आसपास मिल्क उतरेगा। 10 लीटर अभी मिल्क तैयार है और छत्तीस हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया है, थर्टी सिक्स थाउजेंड। बच्चा मेल है इसके नीचे, बाछा बच्चा है। तो चलिए आगे इस गाय का डिटेल देता चलूँ आपको, उसके बाद फिर कुछ भैंस का डिटेल देना चाहेंगे। ये गाय चार दांत पे बताई जा रही है इनके ऑनर द्वारा और मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे नौ लीटर बताया गया है, जो कि कद काठी में थोड़ा सा छोटी है। एच एफ क्रॉस ब्रीड की गाय, अडर की बनावट देख सकते हैं। नौ लीटर दोनों समय का मिल्किंग कैपेसिटी इसका और थर्टी फाइव थाउजेंड इस गाय का प्राइस रखा गया है, पैंतीस हज़ार। बच्चा मेल है इसके नीचे, बाछा बच्चे के साथ में ये गाय है। तो चलिए भैंसों की तरफ आ गए हैं और कुछ भैंस सेल हुई है मंडी में, उसका डिटेल आपको देना चाहेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये जो भैंस देख पा रहे हैं आप, दांत में मिली हुई है और 10 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे बताया गया है। डिमांड की अगर बात की जाए तो इस भैंस का अंठावन हज़ार रुपया डिमांड किया गया था, लेकिन आज की मंडी में फोर्टी सेवन थाउजेंड में सेल हो गई है, सैंतालीस हज़ार रुपया में। बच्चा इसके नीचे मेल है और एक भैंस और इनके पास है, उसका भी डिटेल देना चाहेंगे। ये भैंस लेफ्ट साइड वाली सेल हो गई। राइट साइड वाली जो भैंस देख पा रहे हैं आप, दांत में मिली हुई है और 10 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी इस भैंस की भी बताई जा रही है, राइट साइड वाली जो भैंस देख रहे हैं आप। और इस भैंस का डिमांड इकसठ हज़ार रुपया रखा गया है। बच्चा फीमेल है, जो कि अडर की बनावट देख सकते हैं। 10 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी, इकसठ हज़ार रुपया डिमांड, फीमेल बच्चा के साथ में है। और लेफ्ट साइड वाली भैंस का बच्चा मेल है, जो कि फोर्टी सेवन थाउजेंड में सेल हो गई है। और ये भैंस का बच्चा फीमेल देख पा रहे हैं आप। तो चलिए आगे, ये भैंस भी सेल हो गई आज की मंडी में, क्या प्राइस में बिकी है इसका भी डिटेल आप लोगों को देना चाहेंगे। अडर की बनावट देख सकते हैं और यहाँ पर धार वगैरह देखा जा रहा है, दूध को चेक भी किया जा रहा है। बहुत सारे गाय या भैंस का दूध जो है वो थोड़ा सा नमक टाइप का लगता है, तो जिसके वजह से दूध चेक भी किया जाता है पीकर। तो ये भैंस दांत में मिल चुकी है और मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे आठ लीटर दोनों समय का बताया गया है। और ये भैंस आज की मंडी में फोर्टी वन थाउजेंड में फाइनली सेल आउट हो चुकी है। बच्चा इसके नीचे भी फीमेल है, कांड़ी बच्चा के साथ में ये भैंस। तो देख सकते हैं भैंस को घुमाया भी जा रहा है, यहाँ पर धार वगैरह चेक कर लिया गया है। दांत में मिली हुई आठ लीटर मिल्किंग कैपेसिटी, forty one thousand price और बच्चा फीमेल जो कि देख पा रहे हैं आप।
उसी भैंस का बच्चा है। तो चलिए आगे कुछ और भैंस का डिटेल देता चलूं, जो कि आज की मंडी में ये भैंस भी सेल हो गई है और काफ़ी अच्छी भैंस है और क्या प्राइस में बिकी ये सब डिटेल देना चाहेंगे। और छः दांत पे ही ये भैंस, ये सबसे अच्छी बात है कि अभी जवान भैंस है और ये भैंस अपने दूसरे ब्यात पे बताई जा रही है, छः दांत पे है, देख सकते हैं फेस पंच वगैरह। और 12 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी इस भैंस के नीचे में बताई जा रही है। ये भैंस 12 लीटर दोनों समय में दूध करेगी। और आज की मंडी में ये भैंस 64,000 में सेल हुई है, चौंसठ हज़ार रुपया में। बच्चा इसके नीचे फीमेल है, फेस पंच देख सकते हैं, भैंस का लेंथ हाइट काफ़ी शानदार और डेयरी में रखने लायक भैंस है। और ये बच्चा जो कि देख पा रहे हैं आप, कांड़ी बच्चा के साथ में ये भैंस है। तो भैंस ये बिक चुकी है, धार वगैरह देखा जा चुका है फाइनली और सब कुछ क्लियर है। तो चौंसठ हज़ार रुपया में आज की मंडी में ये भैंस बिक चुकी है। तो आप लोग कमेंट ज़रूर किया करें, चाहे भैंस हो या गाय, कि जो बिकी है वो क्या प्राइस में जो बिका वो ठीक है, जिन्होंने ख़रीदा जिस प्राइस में वो ठीक प्राइस है, ये सब के बारे में कमेंट करें और भी अपना कीमती सुझाव मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें। तो चलिए एक भैंस जो कि अभी तक बिकी नहीं है तो इसका क्या डिटेल है वो देने के बाद फिर वीडियो को करेंगे अंत, क्योंकि वीडियो भी काफ़ी बड़ा होता जा रहा है। तो ये भैंस काफ़ी अच्छी लगी मुझे और दांत में मिली हुई भैंस है। तो इसका अडर वगैरह बैक साइड से कवर करेंगे, फ्रंट साइड से आप देख पा रहे हैं इसका अडर, बैक साइड से क्या है अडर वो दिखाना चाहेंगे। तो दांत में मिली हुई भैंस और काफ़ी अच्छी कद काठी में भैंस है, देख सकते हैं। जैसा कि murra Bhinsh देखने को मिलता है उस टाइप का इसका पीछे साइड का बनावट है और थनों का जो है लेंथ वो देख सकते हैं। और जो इसका छेमी है वो भी काफ़ी बढ़िया है, मिल्किंग वगैरह करने में इस भैंस का भी काफ़ी मज़ा आएगा। तो काफ़ी अच्छी भैंस है और मिल्किंग कैपेसिटी इस भैंस के नीचे में 12 लीटर दोनों समय का बताया जा रहा है। डिमांड की अगर बात की जाए तो इस भैंस का 77,000 प्राइस रखा गया है, सतहत्तर हज़ार रुपया, और कम ज़्यादा कर दिया जाएगा, फिक्स प्राइस नहीं है। जैसा कि मैंने पीछे तीन चार भैंसों का डिटेल दिया तो उससे अनुमान लगा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को करेंगे अंत। वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।